Hello Friends, आज के एपिसोड में हम जानेंगे आइंस्टेंड की दिये हुए नियम Specical Relativity और General Relativity जिससे हम समय यात्रा कर सकते हैं पहले हम जानेंगे Specical Relativity के बारे में Specical Relativity में होता क्या है? हम जितनी तेज़ी से यात्रा करेंगे हमारे लिए समय उतना ही सुस्त होगा और दुसरा है General Relativity General Relativity में Gravity का काम होता है उसमें Gravity के कारण समय सुस्त होता है Gravity जितना ज़्यादा होगा उतना ही समय सुस्त होगा तो इस दोनों थियोरी से हम समय यात्रा कर सकते हैं लेकिन समय यात्रा करने के लिए हमें Light के Speed से चलने वाला कोई वाहन चाहिए नहीं तो हमें किसी ऐसे वस्तो के पास जाना होगा जिसका Gravity बहुत ज़्यादा हो जैसे Black Hole हम Black Hole से समय यात्रा कर सकते हैं पर हम से सबसे नजदी की Black Hole 1.600 Light Year दूर है मतलब कि प्रकास को ही जाने में एक साल लग जाएगा साइन्स अभी तक इतना तरक्की नहीं किया है कि वह प्रकास से Speed से कोई वाहन बना सके मतलब कि प्रकास के गती से चलने वाला कोई वाहन बना सके अगर हम Black Hole के नजदीक जाते हैं तो बहुत गदी विधिया पैदा होंगे जैसे वहाँ का Temperature बहुत जादा होगा हमारा Space Craft खिचा के लंपा हो जाएगा वह होगा Event Horizon के कारण जिसे हम Tidal Effect कहते हैं अगर हम Black Hole के नजदीक जाते हैं तो हमें उसके किसी एक ऐसे और्बिट पर जाना होगा जहां पर Givetational Force जादा ना हो और साथ ही साथ हमें Black Hole का चक्कर जादा गती से लगाना पड़ेगा जिससे Black Hole हमें अपनी और ना खिच सके अगर हम Black Hole के नजदीक एक मिनिट एक सेकेंड बिताते हैं तो वह एक सेकेंड प्रित्वी के एक साल के बराबर है तो इस तरह हम Black Hole के नजदीक जाके समय यात्रा कर सकते हैं Black Hole के नजदीक जाने में हम लोग का मदद वार्म होल कर सकता है वार्म होल के बारे में हम लोग दूसरे प्रिसोड में जानेंगे आज के लिए इतना ही अगर आपको वीडियो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और सस्क्राइब कीजिए ठैंक्यो